दोस्तों अगर आप हार्दिक पंडे को बहतरीन किलाडी बांदे तो तुमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों पहला T20 मुकाबला जीतने के बाद साउथ अफरिका के दिगजो ने भारती टीम को लेकर दिया कुछ ऐसा बयान जिसमें पूरे क्रिकट जगत में मचा दिया कोहरा मुरा किरकार साउथ अफरिका के दिगजो ने भारती टीम को लेकर क्या अपने बयान में कहा ये थो हम आपको वीडियों बताएंगे लेकिन उसे पहले आप सभी को क्या लगता है कि हार्तिक पांडिया और डेविड मिलर में कौन है बहतर के लाड़ी इस बात का जवाब हमें ने इचे कॉमेंट सिक्षिन में जरूर दीजेगा दोस्तों भारत और साउथ अफरिका के बीच के लिए गए एक बेहदी रोमांचक मुकाबले में कप्तान रिशाप पंत ने सबसे पहले टौस आर कर बल्ले बाजी करने का आमंतरन पाया और पहले बल्ले बाजी करने के लिए इचान किशन और रितुराज गायकवार्ड ने ताबड़ तोड बल्ले बाजी करी और पावर प्ले में 51 रन बटोर लिए लेकिन इसके बाद रितुराज गायकवार्ड के 23 रन पर आउट हो जाने के बाद श्रेश आयर के 36 और रिशब बंद के 29 रन थे और इसके लावा इशान केशन ने बहुत ही जबरदस्त बल्लिबाजी करते हुए और अंत में हार्दिक पांडिया की 31 रन की पारी ने भारती टीम को बहुत ही आगे पहुचा दिया और भारती टीम 20 ओवर में 211 रन चार विकेट के नुकसान पर बना पाई जिसके बाद 212 रन के लक्ष का पीछा करने जब साउथ अफरिका की टीम उतरी तो साउथ अफरिका के कपतान तिमबा भाववा दस रन पर आउट हो गए लेकिन इसके बाद बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाजी करते हुए साउथ अफरिका के बल्लेबाज डेविड मिलर और वेंडर हुसेन ने 75 और 64 ठंकी पारी खेल कर भारती टीम को पांच गेंद शेश रहते ही मुकाबला हरा दिया और साथ विकेट से साउथ अफरिका की टीम ने इस रोमांचक मुकाबले में रॉंग्टे खड़े कर देने वाली जीत दर्च करें दोस्तों पहला मुकाबला जीतने के बाद साउथ अफरिका के दिगजों ने कुछ भारती टीम को लेकर हैरान कर देने वाला बयान दिया है जियां जिसमें हाशी ममला ने काया कि भारती टीम इस मुकाबले को बहुती बुरी तरीके से भारती टीम की गलतियों के कारण हारी है क्योंकि भारती टीम के खिलाडियों ने इस मुकाबले में बहुती जादा गलती करी और अगर भारती टीम के खिलाडी इस मुकाबले में शांदार प्रदर्शन करने के बाद शांदार शेत ररक्षन करते तो भारती टीम इस मुकाबले को आराम से जीत जाती लेकिन भारती टीम खुद की गलतियों के कारण ही इस मुकाबले को हार गई है और इसका फायदा उठ प्राकर साउथ अफरेका की टीम ने एक शांदार जीत दर्श करी है। जादा ही घमंड कर रहे थे जिसके कारण उनको मज़ा चकाना अनिवार हो गया था और भारती टीम के बेकार प्रदर्शन के कारण ही साउथ अफरेका की टीम ने ताबड तोड बल्ले बाजी करके जीत दर्श की है। अटने की आवशक्ता थी वहाँ गेंद बाजों ने ताबड तोड बेकार गेंद बाजी करके बल्ले बाजों को तोफे में रन दे दिये। दोस्तो साउथ अफरेका की टीम इस मकाबले को किसके लाड़ी की कारण हा रही है। इस बात का जबाब हमें नीचे कॉबर सिक्शन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्स्क्राइब कीज़ें मारे यूटिप चैनल को। धन्यवाद। ऑन्यवाद ऑन्यवाद